कोरोना महामारी के चलते Lockdown में अल्मोड़ा के जिला प्रशासन और पर्यटन विभाग की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। दरअसल कसारदेवी में बने दर्जनों होटलों में सत्तर से ज्यादा विदेशी पर्यटकों के रहने की सूचना पर जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया, जिसके बाद बिना समय गवाए पूरी टीम ने छापेमारी करते हुए पकड़े गए पर्यटकों पर सख्त कार्रवाई की। बता दें कि अल्मोड़ा के कसारदेवी में लंबे समय से दर्जनों Home stay होटल बने हुए हैं, जिनमें 35 Home stay और एक दर्जन से ज्यादा होटल बना है, जिनमें विदेशी पर्यटकों का आना जाना अक्सर लगा रहता है। लेकिन इस संकट की घड़ी में जहां प्रशासन के द्वारा सख्त हिदायत देने पर भी इन होटलों के मालिकों के द्वारा Lockdown का मजाक उड़ाते हुए न तो होटल खाली करवाए गए और न ही पर्यटकों के बारे में पूरी जानकारी रखी गई। इसको देखते हुए प्रशासन और पर्यटन विभाग ने पुलिस टीम के साथ छापा मारा। भारी पुलिस बल को देखते हुए पर्यटकों और होटलों के मालिकों में हड़कंप मच गया।
देखिए, यहाँ पर से कुछ शिकायतें आती है कि जो फॉरनर हैं वो अभी रुके हुए हैं और इनका फॉर्म सी नहीं भरा गया है। इसी कारण से हम लोगों के इसमें राजस्व विभाग, पुलिस प्रशासन और टूरिज्म डिपार्टमेंट की ओर से यहाँ पर संयुक्त रूप से छापेमारी की गई। लेकिन जो हमने देखा कि यहाँ पर फॉर्म सी तो भरे हुए हैं, लेकिन इनके जो रजिस्टर है वो मेंटेन नहीं किए गए थे, तो इसी कारण से दो Home stay में यहाँ पर अभी चालान किया गया है।
Home stay मालिकों द्वारा पर्यटक पंजीकृत रजिस्टर पूरे नहीं भरने पर पर्यटक विभाग ने दो Home stay पर 10-10 हज़ार रुपए का जुर्माना लगाया। इसके अलावा कई Home stay की चेकिंग भी की गई। पंजाब केसरी टीवी के लिए अल्मोड़ा से निर्मल की रिपोर्ट।